हेई, वार्ट्स अब गाईज, वेल्कम टू माई यूटीब चनेल, आईटी क्रियेटर्स, सो गाईज, तुरें इस वीडियो, आई विल सो यू, टॉप फाइब एमेजिंग इलेक्रोनिक मोटर साइकल, जिसको बनाया गया है, टोटली न्यू टेक्नोलाजी कॉन्सेप्ट को यूज करके, इसलिए ये सभी मोटर साइकल को देखके, आप सोचोगे कास मेरे पास भी ऐसा एक मोटर साइकल होता, तो ये सभी इलेक्रोनिक मोटर साइकल के बारे में और भी डिटिल्स में जानने के लिए, सो गाईज, लिस्ट टार्ट इस वीडियो, और आईटी क्रिये के पास एक एमेजिंग ड्रीम है, तो हम सभी का ग्रोध होने के साथ साथ हमारा टेक्नोलजी भी बहुत ही तेजी से ग्रोध कर रहा है, इसलिए आने वाला दिनोवे इनेचर को सेफ करने के लिए खुछ ग्रेटिस्ट इन्वेंट और ऐसा एक स्टाइलिस्ट मोटर साइकल को इन्वेंट करें है, जो किसी भी LPG गैस या पेट्रोल डिजल के भीना चल सकता है, तो ये इलेक्रोणिक मोटर साइकल में आपको मिलेगा बहुत सारा एमेजिंग फीचर, जैसे कि इस बाइक को डिजाइन करा गया है एक नॉर्माल फूइल में चलने वाला बाइक के जै में फूल चर्च कर पाओगे, एंड इस बाइक को एक बार फूल चर्च करने के लिए 100 रुपीज का इलेक्रिसिटी खाड़ा चोगा, जिसमें आप 260 किलोमीटर तक राइडिंग कर पाओगे, एंड फूइल बाइक में 260 किलोमीटर राइडिंग करने के लिए 375 रुपीज पेट्रोल लग जाता है, 4. सूर रॉन लाइट बाइक, गाइस, नॉर्मली हम राइडिंग स्टन करने के लिए काम में लेते हैं माउंटेन बाइसाइकल या माउंटेन बाइक्स का, जिसमें बहुत ही पाओफुल इंजिन को काम में लिया जाता है, तो ऐसे ही पाओफुल म बाइसाइकल के जैसा, एंड पावरफुल हाइस्पीड माउंटेन बाइक्स के जैसा, तो गाइस, इस बाइक का टोटल वेट हे 100 kg, जो इसमें 2000 वाट का बैटरी यूज करा गया है, तो इस बाइसाइकल के साथ मिल ले वाला स्पेशल चार्जर के मदद से, ओनली 3 हावर मे फुल चर्च कर सकते हो, एंड इस इलेक्रोनिक मोटर साइकल को एक बर फुल चर्च करने के बाद, आप टू 200 किलेमेटर तक राइडिंग कर पाओगे, तो गाइस, इस बाइक का बैटरी को एक बर फुल चर्च करने के लिए, ओनली 70 रुपीज का इलेक्रिसीरी खाराच हो अधी तो काम में लेते हैं, नौर्मल बाइसाइकल एंड मोटर बाइक्स का, जिसको चलाने के लिए हुमेन पावर एंड पेट्रोल का जरूरत परता है, तो कभी-कभी बाइसाइकल को चलाने का टाइम हम बहुत ही ठक जाते है, तो ऐसे एडवांस टेकनोलोजी का जमाने म आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक 2-in-1 बाइक, जिसको चलाने के लिए ना कोई पेट्रोल लगता है, ना कोई हुमेन पावर की जरूरत परता है, तो इस बाइक का सामने में यूज करा गया है एक रिमोबबल चार्जिंग बैटरी का, जिसको आप खोल के अलाग से चार् इसको आप दो तरीके से काम में ले सकते हो, एक पेडिलिंग करके एंडिक इसका इलेक्रोनिक मोटर को यूज करके 2. स्वाय गडोलार गाईज, हम ऐसे एक टाइम पिरियेड में जी रहे हैं, जहां टेक्नोलोजी का इंप्रूब्मेंट बहुती तेजी से ग्रो कर रहा है तो हमड़ा लाइप को ईजी से और भी ईजी बनने के लिए, डेली कितना सारा हाइट टेक्नोलोजी गजट्स का इंविन्शन करा जार रहा है जो सब गजट्स हमड़ा लाइप को बहुती ईजी बना देता है तो यह सभी life easy करने वाला electronic gadgets के अंदर से आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक electronic scooter या bike जो only one wheel के मदद से चलता है तो यह one wheeler electronic bike का weight है only 14 kg जिसमें 120W का battery यूज करा गया है तो यह swag roller को एक बार full charge करने के बाद आप टू 20 km तक चला पाओगे एंद इस one wheeler electronic bike में कोई handle नहीं होने के बजा से इसको आप आपका smartphone के मदद से speed control and अलगला control करके चला पाओगे और विए swag roller में आपको मिलेगा Bluetooth speaker and LED lights तो इसमें आप smartphone के मदद से music चला पाओगे गाईज आज काल का advanced technology का जमाने में हमारा smartphone से लेके टीवी तक सब कुछ smart हो गया है तो आज का इस वीडियो electronic motorcycle के बारे में है जिसमें already 4 electric bikes दिखा चुका हूँ तो आभी आपको दिखाऊंगा ऐसा एक amazing electronic bike जो smart bike है So guys, introducing F.U.C.I. electronic bike तो ये electronic smart bike में आपको मिलेगा बहुत सारा amazing feature जैसे कि इस F.U.C.I. bike में यूज करा गया है pedaling and electronic motor तो जब भी pedaling करके ये bike को चलाओगे, bike का बैटरी automatically charging होने लाएगा और जब भी आप pedaling करना बंद कर दोगे, इस bike का smart sensor डिडेट करके automatically electric power यानि engine on हो जाएगा जिससे इस smart bike को आप बहुत long distance तक चला पाओगे तो इस electronic bike के अंदर 500 watt का बैटरी यूज करा गया है जिसको आप 2 hour के अंदर full charge करके riding के लिए ready कर सकते हो तो जैसे कि मैंने पहले बताया था इस bike को जब भी battle करके चलाओगे bike के बैटरी automatically charging होने लाएगा जिससे इस bike को एक बार full charge करने के बाद आप तो 280 km तक चला पाओगे तो ये bike अभी भी market में launch नहीं हुआ है तो आज का special दिनों में मैं एक ही बाद बताना चाहूँगा जै हिंद वन्दे मातरम So guys ये amazing वीडियो के लिए एक like तो बनता ही है And screen का एक वीडियो को भी देख सकते हो So thanks for watching this video guys and ta-ta take care